RNP Singh ji, ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि आपने बिहार के राजनीति को बहुत करीबी से देखा है, एक्टिव भी थे आप, ग्राउंड रियलिटी सिचुएशन के विषय में आपका बहुत गहरा एक एक्सपीरियंस है। तो आप बाबू Rajendra Prasad के विषय में भी आपने विस्तारित लिखा है, तो उसके विषय में आप बोलिए।
कांग्रेस में अगर सबसे विद्वान आदमी माने जाते थे तो डॉक्टर Rajendra Prasad माने जाते थे, और Rajendra Prasad पूर्ण रूप से गांधीयन थे और Rajendra Prasad की विद्वता जग जाहिर थी। नेहरू के मन में कभी Rajendra Prasad अपनी जगह नहीं बना पाए। जब देश आज़ाद हुआ और प्रेसिडेंट होने की बात आई तो नेहरू ने सीधा विरोध किया कि सी राजगोपालाचारी प्रेसिडेंट हो, Rajendra Prasad प्रेसिडेंट नहीं हो। लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल उस समय जीवित थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने फुल वेट, अपना फुल वजन Rajendra Prasad के पीछे दिया और नेहरू को पीछे हटना पड़ा। पहला टर्म प्रेसिडेंट हो गए। दूसरा टर्म जब प्रेसिडेंट की बारी आई तो नेहरू ने विरोध शुरू किया। नेहरू का जब विरोध जग जाहिर हुआ तो चिट्ठियां आने लगी, पूरे देश से कांग्रेस वालों की चिट्ठियां आने लगी। और Rajendra Prasad को जैसे आज का नारा का है कि तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, सबों ने यही कहा कि इस बार आप किसी प्रेशर में मत आइएगा, आप, आप अपना कैंडिडेचर विड्रॉ नहीं कीजिएगा। इतना जनसमूह, माने कांग्रेस समूह, इतना बड़ा समूह उनके साथ था कि नेहरू को यहाँ भी हटना पड़ा। तो Rajendra Prasad दो टर्म प्रेसिडेंट तो हो गए, लेकिन प्रेसिडेंट होने के बाद जो व्यवहार नेहरू ने दस साल किया, वैसा व्यवहार हमको नहीं लगता है दुनिया के किसी राष्ट्रपति के साथ किसी प्रधानमंत्री ने किया हो। आपको ताज्जुब होगा सुन के, कितनी छोटी बात है कि मैक मेथाई जो नेहरू का एक खास आदमी था, वो अपने संस्मरण में लिखता था, लिखा है उसने कि Rajendra Prasad का टीए चेक किया जाता था और बदनाम करने के लिए उसने लिखा है कि राजेंद्र Rajendra Prasad के टीए में गड़बड़ी होती थी। मैंने सोचिए किस स्तर पर इनको बदनाम करने की कोशिश की गई। उसके बाद कांस्टेंट फ्रिक्शन इन दोनों के बीच में रहा। नेहरू ने Rajendra Prasad को एक ऑर्थोडॉक्स रिवाइवलिस्ट और टाइप का आदमी समझा। उनको 10 साल में कहीं उनको परमिशन नहीं दिया, कहीं अलाउ नहीं, कुछ न कुछ बहाना कर देता था। वो श्रीलंका, नेपाल, बर्मा, बस इतने ही जगह जा पाते थे। यहाँ तक कि आइजनहावर आया था और उसने इनवाइट किया था Rajendra Prasad को, आप आइए।
जैसे आपने लिखा है अपने किताब में, आइजनहावर इतना प्रभावित थे Rajendra Prasad से, उनको कहा, उनको कहा कि आप ईश्वर के, आप ईश्वर के प्रतिनिधि हैं, ऐसा कहा। और नेहरू ने फिर कहा कि हम लोग बहुत लोग जा चुके हैं अमेरिका, आपको जाने का ज़रूरत नहीं है।
नेहरू ने कहा वहाँ जाके क्या कीजिएगा, वहाँ वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं। तो Rajendra Prasad की पर्सनैलिटी से डरते थे नेहरू, एक और डरना भी था और नफरत भी था। इतना कांस्टेंट फ्रिक्शन था, उनसे कोई राय नहीं लेता था, उनकी कोई एडवाइस उनका नहीं मानता था, नेहरू नहीं मानते थे।
ये गवर्नर अपॉइंटमेंट, एम्बेसडर,
और चाहे गवर्नर का अपॉइंटमेंट हो, चाहे आर्मी चीफ डिफेंस का कोई मैटर हो, डिफेंस चीफ का अपॉइंटमेंट का सवाल हो, थिमैया ने इस्तीफा कर दिया, कोई जानकारी Rajendra Prasad को नहीं दिया। Rajendra Prasad ने एक कड़ी चिट्ठी लिखी इस पर कि मैं आफ्टर ऑल हम कमांडर इन चीफ हैं, आप इतना नेग्लेक्ट करते हैं, अगर मैं खड़ा हो जाऊं तो आपकी आपकी परेशानी बढ़ जाएगी। सो थ्रू आउट Rajendra Prasad को उनके सभी कश्मीर के इशू पर उनकी बात नहीं माना, नेपाल के इशू पर नहीं बात माना। उन्होंने कितनी चिट्ठियां लिखी कि पार्टी में करप्शन आ गया है, सरकार में करप्शन आ गया है, आप इसको रोकें, इंस्टांसेस दें, उस पर कोई बात नहीं माना। Rajendra Prasad को इनफैक्ट कहा कि प्रेसिडेंट के पावर, माने ज़िंदगी भर तो पूरे दस साल Rajendra Prasad को यही लड़ाई लड़नी लगी कि लड़नी पड़ी कि प्रेसिडेंट का पावर क्या है। Rajendra Prasad का पावर क्या है, यही कहे कि आप एक मोनार्क के बराबर हैं। दिल्ली के लॉ इंस्टीट्यूट में Rajendra Prasad का एक भाषण था, उस भाषण में Rajendra Prasad ने बड़ा साफ कहा कि भाई मैं मोनार्क के बराबर कैसा हूँ, मोनार्क तो वंशवाद से तैयार होता है, मैं तो पूरे देश का इलेक्टेड प्रेसिडेंट हूँ, भारत का प्रेसिडेंट इलेक्टेड होता है, आप मोनार्क कैसे कहते हैं। बड़ा इफेक्टिव, बड़ा कड़ा भाषण दिया था लॉ इंस्टीट्यूट में। नेहरू ने अपने अपने अफसरों को निर्देश दिया कि इनका भाषण किसी मीडिया में न जाए, और मीडिया ने ब्लैक आउट कर दिया था इनका भाषण। ऐसा व्यवहार करता था। इतने निराश थे राजेंद्र बाबू इनसे कि के एम मुंशी से एक व्यक्तिगत बातचीत के दौरान राजेंद्र बाबू ने के एम मुंशी को कहा कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक किताब लिखूं और उस किताब का नाम रखूं माय Years of Agony, मेरा दस साल कैसे कटा इसको मैं लिखने जा रहा हूँ। लेकिन बेचारे उतने दिन बच नहीं सके, वो मर गए इस बीच में। इतना ही नहीं, मैंने Rajendra Prasad से नफरत का ये हाल था कि रिटायरमेंट के कुछ दिन पहले Rajendra Prasad यहाँ बीमार पड़े। बीमार पड़े तो दिल्ली के एक नर्सिंग होम में उनको एडमिट करवाना पड़ा। लोगों को अंदाज आया, नेहरू को अंदाज आया कि अब ये आदमी बचेगा नहीं। नेहरू ने उनके जगह कौन टेम्पररी प्रेसिडेंट हो इसकी तैयारी शुरू कर दिया। लेकिन नेहरू ने सोचा कि ये मर जाएंगे कहीं तो गांधी स्मारक के बगल में ही लोग कहेगा इनका भी स्मारक बनाया जाए, राजघाट में इनका क्रिमेशन हो।
राजघाट में,
तो नेहरू ने उस समय होम मिनिस्टर और चीफ कमिश्नर भगवान सहाय और डिप्टी कमिश्नर सुशीतल बनर्जी को आदेश दिया कि जमुना के किनारे इस जगह को छोड़ के कुछ कितने दूर पर कौन प्रॉपर जगह होगा जहां इनका क्रिमेशन किया जा सकता है, दूर संभव हो।
मैंने राजघाट से जितना दूर संभव हो,
इन लोगों ने सीक्रेट मिशन का पालन किया और सीक्रेट मिशन का पालन करके इन्होंने जगह चुन के नेहरू को खबर किया कि हम लोगों ने जगह चुन लिया है। तब नेहरू को संतोष हुआ कि इस आदमी को राजघाट में नहीं, इसका क्रिमेशन नहीं होगा, शवदाह नहीं होगा। इतना ही नहीं, Rajendra Prasad जब रिटायर हुए तो शायद वो पहले राष्ट्रपति होंगे जिनको दिल्ली में एकोमोडेट नहीं किया गया। हर राष्ट्रपति को एकोमोडेट किया जाता है और उनके लिए जगह दी जाती है, इनको कोई एकोमोडेट नहीं किया गया और इनको दिल्ली छोड़ के एक आश्रम में रहना पड़ा। उस आश्रम का नाम है सदाकत आश्रम, पटना। वहाँ उन्होंने जिंदगी गुजारी। 63 में इनकी मृत्यु हुई और मृत्यु में आप ताज्जुब करेंगे सुनकर कि नेहरू आम, उस समय के राष्ट्रपति राधा कृष्णन से मिलने गए और उनको बताया कि आप वहाँ नहीं जाएं, मेरी राय है कि उनके अंतिम संस्कार में आप नहीं जाएं।
अंतिम संस्कार में।
राधा कृष्णन ताज्जुब में पड़ गया। नेहरू को कहा कि नहीं, आपको भी चलना चाहिए, मैं कैसे नहीं जाऊंगा, वो पूर्व राष्ट्रपति हैं। नेहरू ने कहा मेरे पास समय नहीं है, मैं जोधपुर जा रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड के सिलसिले में। ये ट्रेंड रहा है, इस पूरे खानदान का ट्रेंड रहा है जो सोनिया गांधी तक आया है।
RNP Singh जी, आप बिहार से हैं और बिहार प्रदेश से मूलतः है। आज आपके इस बातों में बहुत अच्छे से ये समझ में आया कि कैसे ये परिवार कांग्रेस के उच्च स्तरीय नेता, उनके साथ कैसे बर्ताव पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड में किया है। मुझे लगता है कि ये लोगों को याद रखना चाहिए, याद दिलाना चाहिए, ताकि इनके असल चरित्र निकले और ये समझ में आए कि they are basically anti democratic by nature. Thank you so much, धन्यवाद आपने शेयर किया।
बहुत बहुत धन्यवाद।